बेटा, तो चलिए देखते हैं हम लोग कि प्रीवियस वीडियो में हमने सी का सेकंड क्वेश्चन तक किया था। यस, थर्ड क्वेश्चन वो हम लोग इस वीडियो में आगे करते हैं, ठीक है। What is the difference between the teeth of herbivorous and a carnivorous animal? आपको जो एनिमल्स हैं बेटा, ओमनीवोरस और कौन से हैं, कार्निवोरस, हर्बीवोरस, इनके टीथ के बारे में आपको डिफरेंस बताना है। ओके, इसका आंसर आप इस तरह से लिखोगे। Teeth of herbivorous animals, they have sharp front teeth to bite. क्या? They have sharp front teeth to bite and bite of the plant. Flat and broad teeth at the back help in chewing the cud. Okay, अभी ये क्या हुआ, किसका है ये? यस, ये है हर्बीवोरस एनिमल्स। अब देखिए टीथ ऑफ कार्निवोरस, यानी जो कार्निवोरस एनिमल्स हैं उनके टीथ किस तरह से होते हैं। They have pointed sharp canines. उनके क्या होते हैं? Pointed sharp canines to tear the flesh of animals. Okay, इस प्रकार आप इसका आंसर लिखोगे, ठीक है बेटा। नाउ फोर्थ क्वेश्चन देखिए, what is special about the incisor of rodents. जो रोडेंट्स होते हैं उनकी इंसीजर्स का स्पेशल क्यों होते हैं, वो चीज़ आपको बतानी है। तो देखिए फोर्थ का आंसर इस तरह से आप लिखोगे बेटा, rodents keep on replacing their incisors by constant nibbling. Okay, तो इस प्रकार आप ये फोर्थ का आंसर भी आपका कंप्लीट हो गया। ओके, देखते हैं अब डी, नेम द फॉलोइंग, आपको नाम लिखना है। टू रूमिनेंट्स के आपको नाम लिखने हैं। पहला है काउ, दूसरा है sheep. Okay, cow and sheep. Two animals with sharp pointed canines, lion, tiger. Okay, two scavengers के नाम आपको लिखते हैं जो ये मरे हुए जानवरों को खाते हैं, vulture and hyena. Okay, two blood sucking animals, यानी जो खून चूसते ऐसे जानवरों के नाम लिखने आप, लीच एंड मॉस्किटो। ओके, अब देखते हैं बेटा एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। Find out the name of five ruminants from the grid. Grid. Okay, आपको इसमें फाइव रूमिनेंट्स के नेम ढूंढने हैं, ठीक है। मैंने ढूंढा हुआ है, देख लीजिए आप। पहला है camel, buffalo, cow, sheep. Okay, कितने हुए ये?
मैंने फाइव बताए, फोर बताए हैं, एक आप खुद ढूंढोगे उसमें से, ग्रिड में से। ओके, तो इस प्रकार से आपका ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा। ठीक है बेटा, यस। एक वन आपके लिए होमवर्क है, वन इज होमवर्क। आगे देखिए बेटा, boost your brain, only female mosquito suck the blood. Okay, only female mosquitoes जो होते हैं बेटा, जो मादा मच्छर होते हैं वही क्या करते हैं, ब्लड को सक करते हैं। Male mosquito suck the nectar of flower. Male mosquito क्या सक करते हैं, नेक्टर ऑफ फ्लावर। जो फ्लावर होते हैं उनमें जो रस होता है उसको वो करते हैं सक। और काटता कौन है आपको, ये आपके ब्लड को कौन सक करता है, मॉस्किटो, फीमेल मॉस्किटो। ओके, ये आपको इम्पोर्टेंट है ना, आपके जानना चाहिए ये चीज़। ठीक है बेटा, तो आपका ये चैप्टर यहाँ पे फिनिश होता है। और आपको फेयर कॉपी में बेटा जितना भी मैंने लिखाया है, है ना, क्वेश्चन आंसर सब कुछ मैंने करा दिया है। अब आप इसको अच्छे से बेटा फेयर कॉपी में नीट एंड क्लीन आप लिखोगे और उसके बाद उसको आप लर्न करोगे, क्योंकि जब स्कूल खुलेगा एग्ज़ाम होंगे आपके, है कि नहीं? यस, आपको लर्न भी होना चाहिए बेटा, तो याद कीजिए और कॉपी में लिख लिख के आप लर्न कीजिएगा। ठीक है, यस। बाकी हम लोग न्यू चैप्टर नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। ओके बेटा।